चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास 12 का NCIT Math का एकसरसाज 4.3 है स्टार्ट करने वाले हैं सबसे पहले में 4.3 का इंटरॉक्षन जानते हैं आपको क्या पढ़ना है कौन से फ्रमूला अपलाई करना उसका क्या क्या नियम है क्योंकि कोई भी चीज देखिए सब चीज का एक बेस होता है जब तक उसके बेस को नहीं जानेंगे कोई चीज आपसे बढ़ने वाला नहीं है तो दीके 4.3 के लिए आपको 4.3 में त्रिभू वाई टू और तिसा में देखिए एकस थिरी वाई थिरी जब तीन में आपके पास दिये हुए हैं तब इसका शित्रफल निकालने के लिए हम लोग ज्यामी ती विधी का पढ़ियोग कर रहे थे ज्यामी ती विधी से त्रिभूज का शित्रफल अपलाई कर रहे थे वन ब साधनिक में त्रिभूज का शित्रफल लेकिये कैसा ओजता है त्रिभूज का शित्रफल निकालने प्रमूला पहला बिंदू को सेकन में और वण जोडना और तीस्रा बिंदू यहां और इसमें वन लिखना लिखिए तो यह जामिति विरी से फ्रमुला बने थी और ये वाला जो साड्निक का, फ्रमुला थे तृपगोचका साड्डिक में तृपुचका मिए से फ्रमुला निकालने का फ्रमुला है, वह है 1 बे 2 इन्टु X1 Y11, X2 Y21, X3 Y31 यह साडनिक रूप निकालने का फ्रमुला बन जा रहे हो अब देखिए साडनिक रॉप में त्रिभूप से निकालने के लिए आपको फ्रमुला यह जा करना पड़े गा यह करना पड़ेगा एक बात ध्यान देते हैं हम लोग और इस प्रत्रा से गौड करने के हम लोग कोर्सिस करेंगे देखिए यह इसका मान चाहते हैं और त्रुपच का शेतरफल आपको माइनस आजा है तो उसको मोड लगा कि आपको प्लस करना होगा चुब त्रुपच का शेतर करने पला करेंगे यही आद रखना के जब भी ट्रुपचका शेतरफ़ माइनस आ है तो मोड लाकर करेंगे ऐसको माइनसस is Army बनता है करेंगे तुम हम लोग कर देंगे कर दो करें कि दूसरा क्या करता कि ये आपको त्रिभूच का शेतरफल दिया हो दूसरा ध्यान से पहला ये आप देखें तर्विट की शेतरफल पांब पनियाया कुछ नियम आपने ये देखा कि ये दी तो मोड़ लास का पडियोक कर के उसको धनात्मक्ति प्लस और माइनस या प्लस कुछ भी आ सकता है माइनस आती है तो हम लोग उसको मोड लाएगा प्लस करते हैं तो यहां पर आपको क्या करना कि त्रिभूच का चेतरफल दिया हो बहुत सा कुछन हम लोग सल्फ करेंगे एक्सरसाई 4.3 में देखेगा तो यहीं त्रिभूच का चेतरफल दिया हो तो त्रिभूच के चेतरफल को आपको प्लस और माइनस दोनों उठाना पड़ेगा जो एरिया उठाएंगे जो त्रिभूच का चेतरफल उठाएंगे वो आपको प्लस माइनस दोनों उठाना तीन तरह का यही आपके लिए नियम जोहना बहुत इंपोर्टेंट है इस पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा और गौर करना होगा आप तो सबसे पहले यह जान दीजिए कि त्रिभूज का शित्रफल सार्णिक रूप में निकालने का फर्मला क्या होता है यह होता है यह होता का प्लस कर देंगे धनात्मक कर देंगे नंबर टू मैंने आपको बताया है कि यदि त्रिभूज का शित्रफल दिया हो तो त्रिभूज का शित्रफल कई भी प्लस माइनस है यानि धनात्मक और इनात्मक दोनों उठाएंगे नंबर तिरी यदि त्रिभूज का शित्रफल जीरो आ जात तो कहेंगे कि तीनों बिंदु कि आपस में संडेक संडेक , यह एक रेक्री वह बोल शक्ते हैं संडेक का मतल़ आएक लिखा में होगे एक लाइन में होगे ठीक हैं तो यह रही बात इसका in्ट्रोडक्शन की तीन नियम में इंपॉर्टेंट बनते हैं इसको या तो आपको बत कहना होगा कि तीनों बिंदू आपस में क्या है चलिए अब हम लोग स्टाइट करते हैं इसका इस फर्मूला का अपला करके हम लोग 4.3 को अच्छी तरह से सल्व करते हैं तो सबसे हैं त्रिभूज का छेतरफाल निकाले के लिए तीन बिंदू आपको तीन बिंदू दिया त्रिभूज का छेतरफल निकालने के लिए साड़निक रूप में आप पर चुके फ्रमुला क्या अता नोसी का उप्योग करके यहाँ पर छेतरफल निकालूंगा सबसे पर यहाँ जो बिंदु दिया है ना इसको आपको क्या लेट करें चलना पड़ेगा मैं ओंड़ेगा एक्स त्रिभूज का छेतरफल निकालना है तो रिखेंगे त्रिभूज का त्रिभूज का छेत्रफल तो साड़नी कुर्प में त्रिभूज का छेत्रफल निकालने का फ्रमुल आपको यादोनीच अब बताया था 1 by 2 into x1 y1 1 x2 y2 1 x3 y3 1 अब बेलू को पूड करते हैं 1 by 2 x1 y1 देखे यहां पर देख सकते हैं एक्सट्री वाइट्री एक्सट्री वाइट्री का फेलू कितना है देखें आप फोड और यह क्या हो जाएगा अब चलिए मैं क्या करता हूं इसको काम कर रहा हूं 1 by explain कर रहा हूं वण पर explain कर यह खत्म ए यह खत्मा हमने समनेव कावन 131 मैं 0 पर एक्सप्रेंट नहीं करूगा इस पर 1 पर आगे वाले तिसरी अस्थाम की पहले अब यह पार यहां पर देख सकता है 1 इस पॉन पर करakाऊ उस ऊसी हो जएका वे कटिश्त सिब्सक्स 4033 आप देखिए 105 ही वाइ 1 से गुना करेंगा कोई फ्रिक नहीं पड़ेगा चत्री अठारा गटा चार का 0 से गुना कर दिया 0 1 by 2 0 का 3 से गटा देंगे माइनस 3 आप प्लस अठारा नोसे 0 गटा देंगे 18 जान देजीगा यह 18 नोसे 3 गटा देंगे कितना हो गया 15 तब 15 को 1 by 2 से गुना करेंगे 15 बटे हो जाएगा 2 यहाँ पर लिख देंगे वर्ग इकाई चुकि छेतरफ़ल जो होता है न छेतरफ़ल कैसे मातरा खमेसा वर्ग में होता है तो देखिए मैंने कैसे क्या किया इसको सल्व कर दिया कैसे पहला को आपको क्या लेट करना पड़ेगा एकस वन वाई वन यह लेट करना पड़ेगा दूसरा को एकस टू वाई टू और तीसरा को एकस तरी वाई थिरी तब आपको क्या ली कर चल पड़ेगा त्रिभूज का छेतरफ़ल का फ्रमूला लगा देना पूरेगा त्रिवुच का छीतिफल क्या होता है फ्रम्ला 1 बटे 2 इंटू होता है X1 Y1 X2 Y2 1 X3 Y3 1 यह होता है आप वहलो को क्या करेंगे पूट कर देते हैं 1 बटे 2 X1 Y1 देखिए X1 Y1 का वहलो कितना है 2 7 और 1 है उसके वाद ए X2 Y2 का वहलो है 111 X3 Y3 का वहलो ह देखे यहां पर इक्स्प्रेंट करता हूं टू पर एक्स्प्रेंट करता हूं ईसके वञते बचरा है यह बचरा है उसके बाद मैं पर एक्स्प्रेंड करता हूं इसको ध्यान देजी का समझेगा ध्यान से वन पर एक्स्प्रेंड करूंगे ये कर्टीस ये कर्टीस तो बचरा 1 1 10 8 ये वाला भेलू आपका बचरा है चलिए येट का 1 है गाटा पर गहल्ड कर्टीस एक्स्प्रेंट करें लश्क्रेंड हो मीनूटा गारी तो दिलए यान देज़ उजर एक्सप्रेंड हुकर चलिए सब गोलगा मानस से फुर्टीन सब्सक्राइब तो यहां पर देंगे 10 में सब्सक्राइब नहीं बुटेगा सबस्ट की थी और माहिनस सुला अब माइनस 2 कि तना हो गया माहिनस 16 आप और 36 THAT फिरनर यह 63 नी यह सोल घाटा देजिए वह कि पिन अगोथ तो तीर सथ dub doc 2000 आजटा देते हैं कितना मचल एक आप 107 ऑ गर देगा ऑंटte कुंग एक फाथ पांच में से घटेगा चार चुवालिस हो गया काट दीजिए इसको बाइस दूना कितना हो गया चुवालिस यानि हो गया बाइस आ यहां पर लिख देंगा वर्ग एकाई ठीक है देख लिए ना कैसे आड़ी यहां समझने की कोशिस करीगा अब देखे तीसरा कोश्चन क्या इसको वरे तरह तरह समझते हैं पाले क्या करेंको वही दिन फून लेट करें अपना को एकशल वाइस और तीसरा को एक सप्रमुला एक यहां था फ्रमुला 1 by 2 x1 y1 1 x2 y2 1 x3 y3 1 1 by 2 x1 y1 x1 y1 का फिल देखिया minus 2 minus 3 1 x2 y2 का फिल देखिया 3 2 1 x3 y3 का फिल माइनस 1 minus 8 है और यहां वाला फिल वन है अब क्या करेंगे वैसे एक्स्प्रेंड करेंगे एक्स्प्रेंड करने के बाद आपका एंसर आज जाएगा चली एक्स्प्रेंड करते हैं और देखते हैं समझते हैं इसको चीपर से देखिया अवर्ण जो मैंस टूंपर एक्षमिंट कर देता हूं मैंस टुप एक्षमिंट फहाँ यह कर टीच पूर्ण तो 1-8 है अब मैं माइनस 3 पूर्ण कर नहीं इसका सिम्बढ आनर पर फालेश यह माइनव听 पर उठा रहा माइनस ट्रय ओंगा यह साम कर इस तो बच़ कर माइनस 1 माइनस 8 ये वाला भेलू आपका अडर घ्यान देजीगा समझेगा अच्छी तरह से इसको 1 बाइ 2 माइनस 2 इन्तु क्रोस मल्टिपल करते है 2 का 1 से गुना करेंगे 2 अब इच में सिंबल होता है माइनस तो घाटा संब्सक्राइब सकत्रतर गांट कर देंगे लाएं से बना सकत्राइब 1 आपको से हो गया माइनस 24 24 बिच में सिंबॉल मैस क्रॉस मल्टिपल में तो मैस मैस कर जएगा प्लस आप 1 का 2 से गुना कर देंगे 2 कुछ इंतर नहीं पड़ा आपको क्रॉस मल्टिपल आनी चेह अची तरह से इसमें आपको दिकत नहीं होनी चाहिए क्योंकि मैं पहले 4.1 में 2 में बहुत ज़्यादा इसकी चर्चा कर चुका हूँ अब देखिए आगे 1 बाइ 2 दो और 8 जोरतेंगे 10 आ 10 का मैस 2 से गुना कर देंगे माइनस 20 अगे देखिए 3 एक चार जोरेंगे न 3 एक चार जाए चर्टी कितना होजेगा बाड़ा अब आगे 6 Pocket करें गट्था ँएर माइनस बीस और माइनस बाइस कितना होगे और 42 आपका बाड़ाव एक हर लगत करना परेगा प्लस करना परेगा मैंने आपको तीन नियम ना पर था ना पर्ला नियम यह था की जब फिर रिनात्मक आया उसमें मोडलस लागा प्लस करेंगे नंबर टू था कि छेत्रफल जब दिया हो तो उसको प्लस में धनात्मक रिनात्मक दुन उठाते हैं और नंबर थिरी था कि जब भी त्रिभुच का छेत्रफल जीरो आ जाए तो मान लेते कि तीनों बिंडू क्या है संदेखें तो यहां पर 12 में सब 42 गटा दिया माइनस 30 आगे वन बैट टू गुना जैसे मैं मैं माइनस 30 में मोडलस लगा दिया प्लस होकर निकलेगा काटी यहां पर 15 दुना 30 यहांनि 15 आगया 15 वार गे एक हैं तो आपने देखा यहां पर 1 का 1 2 3 कोश्चन मैंने आपको स कोश्चन नमबर 1 कोशी तरह से सल्व कर चुक है कोश्चन नमबर 1 में 3 कोश्चन थी अब कोश्चन नमबर 2 देखिए बोल रहा है कि दर्स आये कि बिंदू ABC तीनों क्या संडेक है तो आपको मैं टिपनी में मुख्या बाते में बताया था कि जब त्रिभूज का छेत्रफ तो आपको तीन बिंदू दिया क्या-क्या पहले उसको लिख लेजिए देखिए आपको तीन बिंदू मेरे को क्या-क्या दिया तीन बिंदू यहाँ पर A दिया है A का वेलू क्या-क्या देख सकते है तीन बिंदू A का दिया है A कॉमा B प्लस C तो इसको आपको लेट करके चलना पड़ेगा X1 Y1 ठीक है दूसरा बिंदू आपको B दिया है दूसरा बिंदू B क्या दिया देख सकते है B, C प्लस A यहां पर जो बिंदू दिया उसको लेट करेए चलना पड़ेगा X2 Y2 और तिसरा बिंदू आपको C दिया क्या दिया C, A plus B यह दिया है यहाँ पर इसको X 3 आप इसको Y 3 लेटको के चलना पड़ेगा जली अब यहाँ पर ऐसा करने के बाद हम लोग क्या करेंगे त्रिभूज का शेतफल का फ्रमूला अपलाई कर देते हैं या दें त्रिभूज के शेतफल का फ्रमूला क्या था 1 by 2 into x1 y1 1 x2 y2 1 x3 y3 1 कितीना अब भेलू को पूड़ कर देते हैं 1 by 2 x1 y1 यह पहले वाली x1 और y1 का भेलू है x1 y1 का भेलू देखिए a अब b पलस c उसका बद कर रख देंगे 1 अगे x2 y2 तो x2 y2 का भेलू देखिए b c पलस a और 1 x3 y3 x3 y3 x3 y3 क्या भेलू है c a पलस b और यहाँ पहुज़ेगा 1 देखिए मैंने x1 y1 x2 y2 x3 y3 का भेलू पूड कर दिया अब मेरे को क्या करना इसको सल्व करना है यदि तिरे भूज क्या अच्छी तफल 0 आ जाएगा तांत मैं बोल देंगे कि 3 बिंदू a b c आपस में क्या है तो यहाँ पर एक काम कर देते हैं इसको simple पर हम चाहेंगे तो ऐसे 3 पर explain कर सकते हैं प्षब कर सकते हैं आपका answer वैसे इसमाईगा तो एक एक उठा का explain कर सकते कोई दिकत नहीं है देखें यह बनाउं को किरिया करने के वाद आपका पळिणाम क्या रही है आर्वन को अर्टू से घटा देअगे ए C plus A को घटाना है R1 को R2 से घटाना है इसका change up होज़ेगा minus C minus C होज़ेगा plus C minus C कटिस होज़ेगा अब बचेगा B minus A और यहाँ 1 को 1 से घटा देंगे 0 अब देखे R2 का भी क्रिया करना है किया R2 को R3 से घटाना है तो B को C से घटा देंगे B घटावे C C plus A को A plus B से घटाना जैसे A plus B को घटाओंगा इसका symbol change होज़ेगा minus A minus B होज़ेगा तो plus A minus A कटिस होज़ेगा बचेगा C minus B और 1 को 1 से घटा देंगे बचेगा 0 अब देखे तिसरी पंक्ति को छोड़ देना C A plus B और 1 इतना करने के बाद अब देखे मेरा यहाँ पर एक सर तिसरी पंक्ति का 2 भेलू 0 हो गया मैं 1 पर explain कर दूँगा मैं सिर्फ 1 पर explain कर दूँगा simple सा हो जाएगा चलिए explain करता हूँ 1 बटे 2 मैं किस पर explain कर दिया 1 पर explain कर रहा हूँ करिए जैसे मैं 1 पर explain करूँगा उसके आमने सामने का टूटर elements गया वज़ेगा खत्म हो ज़ेगा क्या क्या बचेगा A माइनस B B माइनस A और A यह 1 पर के यह कर्टीस यह कर्टीस A माइनस B, B माइनस A और B माइनस C बच रही है और C माइनस B यह भेलो बच रही है 1 बाइ 2 1 से गुना करना कोई effect नहीं पड़ेगा चलिए cross multiple करना है A माइनस B को गुना करना है C माइनस B से A माइनस B I into हो ज़ेगा C माइनस C C माइनस B cross multiple बीच में सिंबल हो ज़ेगा घटाव का यहां B माइनस C का गुना करना B माइनस A से गुना कर देना B माइनस A से गुना करना ज़ेगा तो B माइनस C B माइनस C का गुना किसे करना B माइनस A से B माइनस A से चलिए मैं यहाँ पर चाहूँ तो break करके किरिया कर सकता हूँ लेकिन यहाँ पर एक बात थोड़ी सी आड़ी है कर क्या देते हैं यहाँ पर समझे ध्यान से C-A मैंने देखिए यह 1 by 2 इसको जोगा तो छोड़ेता हूँ मैं A-B और यह है C-B यहाँ मैंस है तो मैंस छोड़े यहाँ जोगा थोगा तो मैंस माइनस अ-D के से हुआ और यहां से माइनस कमण ले रहा हूं तो माइनस माइनस हमना करना परेगा जैंस आप माइनस कि मिदम शीमी पहले चला आध सब्सक्राइब दोस्तों द्यान देंगे बी माइनस सब्सक्राइब माइनस को मले लिए तो मैस में सब्सक्राइब अब बात को पकड़िए अब देखें यहां पर एक इस ट्रिप्ट वास और बढ़ा देता हूं इंटू A-B, इंटू C-B, अब देखें, माइनस यहां पर गुना में इधा घर ड़ता हूं, A-B को पर लिए अपको कुछ दिखाई दे रही है क्या देखें इसका चीन प्लस है और इसका चीन क्या माइस है यह वाला वेलू क्यों जाएगा कटने को प्रांथ 1 बाइ 2 इसका वेलू कटने के बाद यह वेलू हो गया 0 तो आप देख रहा है चुकि तिरे भूज का छे त्रफल क्या आ गया 0 आ गए जैसे जितर्फोज का छे त्रफल आया तो आपका सकते हैं कि आता A B C तिनो क्या है संडिक है तो भाषा अपलाई कर देंगे आता A B और C क्या है संडेक है दोस्तों मैंने आपको अची तरह समझाया था जब त्रिभूच कर्शी तरफल जीरो आएगा तो बोलेंगे कि तिनों बिंदुएं आपस में संडेक है